वीडियो पर पहले बार आए हो तो लाइक कर दे, सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑन नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
Redmi Note 14 Pro a huge disaster smartphone साबित हो सकती है। आप लोग पूछोगे क्यों? क्योंकि बहुत सारी कंपनीज ऐसी है जिनका नाम मैं लेना तो नहीं चाहता हूं, पर प्राइस के हिसाब से इतना बेहतरीन स्मार्टफोन ऑन पेपर दे देते हैं और जैसे आप लोग स्मार्टफोन खरीदोगे, खैर आप लोग मेरे को बताओ कभी आपको ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है या फिर नहीं। हर साल हम लोग एक्साइटमेंट इसलिए रहते हैं क्योंकि Redmi Note series के अंदर हैवी लोडेड फीचर्स और कम प्राइस में स्मार्टफोन लॉन्च कर देते हैं। तो बजट फ्रेंडली स्मार्टफोन के अंदर Redmi Note 14 Pro add होने वाला है। आपकी प्रेफरेंस सबसे ज़्यादा एंटरटेनमेंट है, स्ट्रीमर हो या फिर गेमर हो, आपके लिए स्मूथर देन एक्सपीरियंस एवर मिलता रहेगा। यहाँ पर रिक्स और लूमर्स ऐसे निकलकर सामने आ रहे हैं कि Redmi Note 14 Pro के अंदर 1.5 के की AMOLED display हो सकती है, जो कि as compare to LCD panel ultimate हमको कलर और कॉन्ट्रास्ट और शार्पनेस ज़्यादा से ज़्यादा देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ पर अल्टीमेट रूमर्स की बात करें, हाई रिफ्रेश रेट स्मार्टफोन की डिस्प्ले में मिल जाएगी, जो कि 120 हर्ट्ज की हाई रिफ्रेश रेट होगी। एक पावर आपके हाथ के अंदर हो सकता है। यकीनन आप लोग नहीं मानोगे, स्मार्टफोन के अंदर बहुत ही तगड़ी प्रोसेसर मिलने वाली है। Redmi Note 13 Pro के अंदर हमको Snapdragon 7s Gen 2 वाला प्रोसेसर मिला था। अल्टीमेटली अच्छा प्रोसेसर आप कह सकते हो। पर अपग्रेड की बात करें, Redmi Note 14 Pro के अंदर लीक्स रूमर्स ये बताया जा रहा है कि Snapdragon 7s Gen 3 वाला प्रोसेसर हो सकता है। अल्टीमेटली एक ह्यूज अपग्रेड आप कह सकते हो। कैमरा बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है दोस्तों, जो आप लोग आंख से देख नहीं सकते वो कैमरा से कैप्चर करके आप लोग मेमोरी में एज सेव कर सकते हो। कैमरा की डिटेल जो सामने निकल कर आ रही है बहुत ही स्केरी है, यानी कि मेरा मतलब है हाई मेगा पिक्सल हो सकता है। यहाँ पर लीक्स और रूमर्स ये कहा जा रहा है 150 मेगा पिक्सल्स की हो सकती है और एक लीक्स और रूमर्स ये कहा जा रहा है 200 मेगा पिक्सल्स की भी हो सकती है, पर एक्चुअल में उसकी बैकग्राउंड कैमरा सेंसर कुछ अलग ही होता है। यहाँ पर स्मार्टफोन की कैमरा स्पेशली कॉन्सेंट्रेट किया जाएगा लो लाइटिंग परफॉर्मेंस के ऊपर। और हाँ, कैमराज में अलग अलग मोड्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अल्टीमेट फोटोज और वीडियोग्राफी जरूर कर सकते हो। आज के दिनों में लॉन्ग लास्टिंग बैटरी परफॉर्मेंस को नहीं चाहता है। स्पेशली Redmi series की बात करें तो सारे के सारे स्मार्टफोन में 5000 mAh बैटरी परफॉर्मेंस देना आम बात है। यहाँ पर लीक्स ये सजेस्ट कर रहा है कि Redmi Note 14 सीरीज के अंदर 5000 mAh से भी ज्यादा बैटरी परफॉर्मेंस हो सकती है। अगर मेरे हिसाब से मानो 5500 mAh बैटरी एनफ होगा। अगर Xiaomi वाले कुछ अलग ही करना चाहते हैं तो 6000 mAh बैटरी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। स्नैपड्रैगन प्रोसेसर को ऐसे ऑप्टिमाइज किया जाएगा कि आपको डे टू डे लाइफ के अंदर बैटरी ज्यादा से ज्यादा मिल जाए, यानी कि एक्सपीरियंस आपकी जो होगी बहुत ही अल्टीमेट होगी। डे टू डे लाइफ के अंदर ज्यादा बैटरी कंजम्पशन नहीं होगा। यहाँ पर गेसिंग वाली गेम की अगर बात करें तो स्मार्टफोन रिलीजिंग डेट को लेकर होगा और इसको प्राइस को लेकर होगा। खैर लॉन्च डेट को लेकर Xiaomi वाले अभी तक कोई ऑफिशियल रिलीजिंग डेट तो नहीं बताए, पर हम लोग प्रीवियस साइकिल्स को अगर मद्देनजर में रखते हुए देखें तो पिछले वाले स्मार्टफोन दिसंबर में के आसपास लॉन्च हो गया था, नवंबर दिसंबर के आसपास चीन के अंदर लॉन्च हो गया था, पर वही स्मार्टफोन ग्लोबल मार्केट में न्यू ईयर के आसपास देखने के लिए मिल जाएगा था। नो डाउट इसी साल एंडिंग तक हमको ये स्मार्टफोन चीन के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। आने वाले साल शुरुआत में हमको ग्लोबल मार्केट के साथ साथ भारत में भी मिल जाएगा। कुछ ही दिनों में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग लीक्स और रूमर्स निकलकर सामने आने वाली है दोस्तों। Redmi Note 14 सीरीज एक बहुत ही डिजास्टर नहीं, ह्यूज डिजास्टर साबित हो सकता है? इसके बारे में जानने के लिए सिर्फ आपको justintech को सब्सक्राइब कर देना है। मिलता आपको और एक वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।